दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केश्विवाल की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं अब एक बार फिस है आम आदनी पार्टी के विधायकों की खरीद फरोक्त के आरूपों के मामली की जाच के लिए क्राइम ब्रांच के एसीपी केश्रिवाल को नोटिस देने के लिए उनके घर पहुँचे लेकिन मुख्यमंत्री आवास पर मौझूत अधिकारी पुलिस के नोटिस को लेने से इनकायर करते रहे मीडिय रिपोर्ट्स के मुताबिक अरविंद केश्रिवाल ने आरूप लगाया था कि बीजेपी पार्टी उनके विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है केश्रिवाल का कहना था कि उनके 21 विधायकों को तोड़ने की योजना है और इस संबंध में उनके 7 विधायकों से संपर्क भी किया गया ऐसी जानकारी है कि क्राइम ब्रांच की सूत्रों के मुताबिक अरविंद केश्रिवाल के घर ACP क्राइम ब्रांच पहुँचे है कहना है कि पुलिस नोटिस नहीं दे रही, पुलिस मीडिया को लेकर आई है, पुलिस का मकसद नोटिस देना नहीं बलकी बदनाम करना है बता दें कि सीम के जिरवाल के घर शुक्रवार शाम को भी नोटिस लेकर CBI पहुँची थी लेकिन CM आवास पर मौझूद अधिकार्यों ने नोटिस लेने से उस वक्त भी इनकार कर दिया था इसके बाद पुलिस अधिकारी बिना नोटिस दिये वहां से रवाना हो गए थे गौर तलब है कि दिल्ली सरकार में PWD मंत्री आतिशी ने एक प्रेस कॉन्फरेंस कर आरोप लगाया था कि BJP आम आदमी पार्टी के विधायकों को 25-25 करोड रुपय का ओफर दे रही है उनके साथ विधायकों को तोड़ने की कोशिश की गई हलाकि BJP ने आपके सभी आरोपों का खंडन किया था मीड़ रेपोर्ट्स की माने तो इस मामली में दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच आतिशी को भी नोटिस भेज सकती है इसके बाद दिल्ली के मुख्य मंत्री अरविंद केज्रिवाल ने भाजपा पर हमला बोलते हुए सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर एक लंबा चौड़ा पोस्ट कर दावा किया था कि BJP दिल्ली में आपके विधायकों को तोड़ने की लगातार कोशिश कर रही है पिछले दिनों BJP ने हमारे दिल्ली के साथ MLA से संपर्ग किया और कहा कुछ दिन बाद केज्रिवाल को गिरफतार कर लेंगे उसके बाद MLA को तोड़ेंगे 21 विधायक से बात हो गई बांकी बचे विधायकों से भी बात कर रहे हैं साथ ही उन्होंने बताया कि हमारे सभी MLA BJP के ओफर को ठुकरा चुके हैं बहराल अब MLA की खरीद फरोग को लेकर लगातार सवालिये निशान पर हैं अरविंद केज्रिवाल उनको जवाब देना होगा लगातार नोटिस जारी किये जा रहे हैं वहीं ED भी लगातार समन जारी कर रही है जिससे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केज्रिवाल की मुश्किलें बढ़ती ही जा रही है